नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ। हाल में जो बिहार के माननीय शिक्षा मंत्री के रामचरितमानस MANUSMRITI और बंच ऑफ थॉट्स पर दिए गए बयान के बाद जो स्थिति बिहार और पूरे देश में हुई और डिफरेंट चैनल्स पर जो डिबेट आए उसके संबंध में। रामचरितमानस के संबंध में उन्होंने अपना स्पष्टीकरण दिया है कि उन्हें चार पांच दोहों से आपत्ति है। मैं अनुरोध करता हूं हिंदू धर्म के जो धर्माचार्य हैं उन्हें कम से कम इन चार पांच जो आपत्तिजनक दोहे हैं उनके संबंध में अपना स्टैंड अवश्य क्लियर करना चाहिए। और वैसे राजनीतिक नेतागण जो लोगों को ये अपील कर दे रहे हैं कि उनका यहाँ विरोध कीजिए, वहाँ विरोध कीजिए, इससे समाज में अशांति पैदा हो सकती है। चूँकि हो सकता है कि जितने लोग विरोध में खड़े हों उससे ज़्यादा लोग समर्थन में खड़े हो जाएं, तो इस तरह की बातें नहीं होनी चाहिए। सभी मामलों का निष्पादन शांतिपूर्ण तरीके से होना चाहिए और जो बातें हैं वो धार्मिक हैं, इसीलिए सरकार के स्तर पर तो बहुत ही कम संभावना है, लेकिन अगर उस पर स्थिति स्पष्ट की जाए धर्माचार्यों के द्वारा तो निश्चित तौर पर इसमें अंतर आ सकता है कि हाँ, वे आज के समय में ये दोहे प्रासंगिक हैं अथवा नहीं। मैं इस संबंध में मैं चर्चा करना चाहूँगा कि उन्होंने MANUSMRITI का भी नाम लिया था। MANUSMRITI जिन्हें बहुत लोग और एक बहुत इंपॉर्टेंट संस्था यह मानती है कि वेदों के बाद हिंदू धर्म का सबसे महत्वपूर्ण धर्म ग्रंथ है वो। लेकिन MANUSMRITI आज से नहीं वरन जब से अनुसूचित जाति, जनजाति या पिछड़े वर्ग के लोग जब पढ़ने लिखने लगे तो जब सबको जैसे जैसे धीरे धीरे ज्ञान होता गया तो सभी लोगों को ये जानकारी होने लगी है कि MANUSMRITI में इतनी अजीब बातें लिखी हुई हैं जो किसी को भी मतलब चोट पहुंच सकती है, किसी की भावना को। जो वर्णाश्रम जो व्यवस्था है उसमें जो अंतिम पायदान पर जिसे कहा जाता है शूद्र, जो कामगार जातियां हैं, जो सबसे मेहनतकश जातियां हैं, उनके संबंध में क्या-क्या वर्णित। अगर ये वर्णित नहीं होता तो मैं नहीं समझता कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर जैसे महान व्यक्ति को खुलेआम चुनौती देनी पड़ती और 1927 में इसे चौराहे पर जाने की जरूरत पड़ती। इसके बावजूद भी मैं हिंदू धर्म के शंकराचार्यों से, धर्माचार्यों से अनुरोध करना चाहूँगा कि इस पर स्थिति स्पष्ट की जानी चाहिए कि MANUSMRITI में जिस तरह की बातें वर्णित हैं, इस दुनिया में बहुत से धर्म हैं। क्या ईसाई धर्म के धर्म ग्रंथों में, इस्लाम धर्म के धर्म ग्रंथों में, सिख धर्म के धर्म ग्रंथों में, बौद्ध जैन धर्म के धर्म ग्रंथों में, यहूदी धर्म, पारसी धर्म के धर्म ग्रंथों में क्या आदमी आदमी में इतना अंतर दिखलाया गया है? सभी के खून तो समान है। फिर ऐसी परिस्थिति में जब ये बातें अगर उस समय लिखी गई तो इस पर स्पष्ट करना चाहिए धर्माचार्यों को कि आज के समय में इसकी प्रासंगिकता नहीं रह गई है और इसके संबंध में क्या नीति अपनाई जानी चाहिए धर्म के बड़े बड़े जानकारों के द्वारा, चाहे जो धर्म के रूप में मानते हैं कि हिंदू धर्म में ये सुधार, इन ग्रंथों में सुधार की आवश्यकता है, वे इस संबंध में स्टेप ले सकते हैं ताकि भविष्य में किसी तरह के विवाद की स्थिति पैदा नहीं हो। मैंने MANUSMRITI नहीं पढ़ी और जो स्थितियां हैं उन्हें उनमें मैं पढ़ना भी नहीं चाहूँगा, इसलिए कि जो बातें मैंने गूगल पर सर्च की, जब मैं कुछ श्लोकों को देखता हूँ, उसका हिंदी अनुवाद मैंने गूगल से सर्च किया, तो देखने में लगता है कि आखिर कितना दुखदाई है, ये किसी के लिए भी कष्टप्रद हो सकता है। मैं उसमें से कुछ का जिक्र करना चाहूँगा जो मैंने गूगल से सर्च किया है कि MANUSMRITI टेन डैश फिफ्टी, इसके अनुसार वर्ण संकर जातियों को गांव या बस्ती के अंदर नहीं रहना चाहिए, वरन गांव के पास प्रसिद्ध वृक्ष, श्मशान, पहाड़ और उपवन में अपने अपने कर्मों के अनुसार रहना चाहिए। MANUSMRITI वन डैश नाइन वन करके अंकित मैंने देखा, शूद्र के लिए ईश्वर ने एक ही कर्म नियत किया है कि वह तन मन धन से तीनों वर्णों की सेवा करे। MANUSMRITI टेन श्लोक वन टू फाइव, शूद्र से तो सेवा ही कराएं, चाहे वह खरीद कर आया हो चाहे बिना खरीदा हुआ। MANUSMRITI टू डैश थर्टी वन, ब्राह्मण का नाम मंगलमय, क्षत्रिय का नाम शक्तिमय, वैश्य का नाम धनमय और शूद्र का नाम निंदामय होना चाहिए। MANUSMRITI अध्याय टू श्लोक थर्टी सिक्स, जिस राज में न्याय करने वाला शूद्र हो उस राजा का राज कीचड़ में फंसी गाय के समान क्लेश प्राप्त करता है। MANUSMRITI eight dash three seven nine, ब्राह्मण अवध्य हैं इसलिए उनके केस मुड़वा दें और अन्य वर्ण वालों को प्राण दंड दें, यह दंड विधान पर है। MANUSMRITI eight dash three eight two, ब्राह्मण के वध से अधिक अन्य कोई पाप संसार में नहीं है, इसलिए राजा उसे मारने का विचार न करे।
MANUSMRITI nine dash three one nine, इस प्रकार ब्राह्मण यदि बुरा कार्य भी करे तो भी पूजनीय है, क्योंकि वह भूमंडल में परम देवता है। MANUSMRITI nine dash three one seven, ब्राह्मण चाहे मूर्ख या विद्वान हो वह महान देवता होता है, वेद विधि से प्रतिष्ठित हो या न हो, जैसे अग्नि महान देव है। MANUSMRITI eleven dash one three one, बिल्ली, नेवला, चिड़िया, मेढक, कुत्ता, गधा, उल्लू और कौआ मार डालने पर जितना पाप होता है उतना ही शूद्र को मार डालने पर होता है। MANUSMRITI eight dash two eight one, यदि शूद्र उच्च जातियों के साथ एक आसन पर बैठने की इच्छा करे तो राजा उसकी कमर दाग कर देश से निकाल दे अथवा उसका चूतर कटवा दे। MANUSMRITI one oblique hundred dash seven, संसार में जो कुछ भी है सब ब्राह्मणों का है। यदि ये बातें जो मैंने गूगल पर सर्च की हैं, अगर ये दर्ज है MANUSMRITI में, तो निश्चित तौर पर मेरा अनुरोध होगा कि हिंदू धर्म के जो हमारे चारों पीठों के शंकराचार्य हैं और जो अन्य धर्माचार्य हैं, उन्हें इस पर विचार करना चाहिए और इस संबंध में जरूर कोई निर्णय होना चाहिए ताकि अपने देश में कोई विवाद भविष्य में पैदा नहीं हो। भारत सरकार को भी ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए कि इस धर्म ग्रंथ को लेकर इस तरह की जब विवाद की स्थिति आती है तो ऐसे संबंध में क्या उचित कार्रवाई हो सकती है ताकि कहीं भी शांति व्यवस्था भंग नहीं हो। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय।